Hello student, this is Lomas Gandhi. Welcome to our YouTube channel letslearnfromhome. हम लोग अभी averagevelocity का लेक्चर कर रहे हैं, जिसका ये पार्ट टू है। पार्ट वन में हमने averagevelocity पे कुछ अच्छे अच्छे सवाल करवा रखे हैं, क्योंकि वो पिछला वाला वीडियो लेक्चर थोड़ा लंबा हो जाता तो अगर दोनों हमको हम लोग सब पैरेलल साथ करते तो इसलिए हमने इसे अलग से बना रखा है इसमें, क्योंकि अभी बहुत सारे कंसेप्ट हैं जो बताने बाकी थे। ठीक है, इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर को अगर आपने नहीं देखा तो ये वाला वीडियो लेक्चर देखने से पहले इससे पहले वाला वीडियो लेक्चर जो averagevelocity और एवरेज स्पीड का पार्ट वन है उसे आप अच्छे से देखें, तभी ये वाला वीडियो लेक्चर आपको समझ में आएगा। ठीक है, हमने इससे लास्ट वाले इससे पहले वाले वीडियो लेक्चर में लास्ट में एक प्रॉब्लम करवाया था और उसमें हमने ये समझाया भी था कि averagevelocity और एवरेज स्पीड अगर स्ट्रेट लाइन पाथ में ऑब्जेक्ट मूव कर रहा होगा तो उस वक्त सेम होता है। जैसे ऑब्जेक्ट ए से बी तक जाएगा, ठीक है, ए से बी तक जाने में मान लो उसकी ए से बी तक जाने में मान लो उसने ये टेन किलोमीटर का डिस्टेंस है, टेन किलोमीटर मान लो वो एक घंटे में चला, ठीक है, वन आवर में, और मान लो ये ट्वेंटी किलोमीटर मान लो उसको जाने में मान लो थ्री आवर्स लगा, ठीक है, थ्री आवर्स लगा। इस वक्त इसकी एवरेज स्पीड कितनी हो जाएगी? एवरेज स्पीड इस वक्त इसकी हो जाएगी टोटल डिस्टेंस में टोटल टाइम। टोटल डिस्टेंस कितना, ट्वेंटी प्लस टेन कितना होगा, थर्टी, और टोटल टाइम कितना होगा, थ्री एंड वन कितना, फोर। तो ये हो जाएगा एवरेज स्पीड। तो इस केस में इसकी averagevelocity भी सेम होगी, क्योंकि motion ऑब्जेक्ट का कैसा हो रहा है, स्ट्रेट लाइन हो रहा है। तो जब ऑब्जेक्ट का motion स्ट्रेट लाइन होगा उस वक्त उसकी स्पीड और Velocity, एवरेज स्पीड और averagevelocity सेम होती है। क्यों? क्योंकि उस वक्त उसका डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट भी सेम होता है। हम अभी ये वाला वीडियो लेक्चर स्टार्ट कर रहे हैं इसी को लिंक करते हुए ये कंसेप्ट को और अच्छे से समझा पा समझा रहे हैं हम आपको। एक सिचुएशन हम लेते हैं जिस सिचुएशन में ऑब्जेक्ट जो है वो स्ट्रेट लाइन पाथ में फॉलो मतलब मूव नहीं करेगा, तब देखते हैं उसकी एवरेज स्पीड और averagevelocity क्या होगी। क्लियर है? मान लेते हैं एक ऑब्जेक्ट है जो सर्कुलर ट्रैक पे चल रहा है, ठीक है, एक मान लो सवाल ले रहे हैं, एक ऑब्जेक्ट है जो सर्कुलर ट्रैक पे चल रहा है, क्लियर है। इस सर्कुलर ट्रैक पे मान लो ये सेंटर है, मान लो इसका रेडियस है मान लो सेवन मीटर का, ठीक है, सेवन मीटर रेडियस का है। तो हमसे ये कहा गया कि यहाँ पे पॉइंट ए है और इसके डायमेट्रिकली अपोजिट, जब ऑब्जेक्ट डायमेट्रिकली पॉइंट बी जो है वो डायमेट्रिकल डायमेट्रिकली अपोजिट पे है, ठीक है, तो इस पे जाने में ऑब्जेक्ट को मान लो लगा है दो घंटा, कितना, ठीक है, ए से बी तक जाने में ऑब्जेक्ट को कितना टाइम लग गया है, दो घंटा का टाइम लग गया, टू आवर्स का टाइम, और ट्रैक का रेडियस कितना है, सेवन मीटर का। तो हमें बताइए कि इसकी एवरेज स्पीड क्या होगी, ठीक है, एवरेज स्पीड क्या होगी और इसकी averagevelocity क्या होगी। ये दो चीज़ें आपको कैलकुलेट करनी है। समझ पाए बात को? चलिए हम लोग ए से बी तक चलते हैं और एवरेज स्पीड कैलकुलेट करते हैं। क्लियर है? ठीक है, तो ब्रश यहाँ पे बहुत छोटा है, कोई बात नहीं, ठीक है। हम लोग फिर से ट्रैक बना लेते हैं। ट्रैक बना लिए हम लोग, कितना, सेवन मीटर का, ए से बी तक डायमीटर के अपोजिट जा रहे हैं, ठीक है। टोटल टाइम कितना लगा है इसको, टाइम लगा है दो घंटा, समझना बात को। अब ए से बी तक जाने में डिस्टेंस कितना ट्रेवल होगा, हमने ये आपको सबसे पहले डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट वाले वीडियो लेक्चर में समझा रखा है कि ए से बी तक जाने में टाइम कितना, सॉरी डिस्टेंस कितना ट्रेवल होगा। तो ए से बी तक ये सेमी सर्कुलर है, तो ए से बी तक जाने में जो डिस्टेंस ट्रेवल होगा, ठीक है, वो मान लेते हैं एस है, या कोई बात नहीं, डिस्टेंस ट्रेवल मान लो डी हुआ, ठीक है। मान लो ए से बी तक जाने में डिस्टेंस ट्रेवल डी हो गया, ठीक है, डिस्टेंस ट्रेवल डी है। अच्छा, ब्रश इसलिए छोटा हो रहा है, अब समझ में आया, ठीक है। हाँ, अब ब्रश बड़ा हो गया, हाँ ठीक है। कुछ कुछ चीज़ें सीखनी पड़ेंगी, अभी टाइम लग रहा है सीखने में। चलिए सर, तो हम लोग आते हैं, ब्रश ब्रश तो ख़त्म हो गया। चलो अब डिस्टेंस मान लो ट्रेवल कर रहे हैं, डिस्टेंस ट्रेवल करने में क्या होगा, सेमी सर्कुलर होगा, तो सेमी सर्कुलर होगा two pi r by two, two pi r by two, समझ पा रहे हैं बात को, two pi r by two, तो two pi r by two ये डिस्टेंस ट्रेवल हो गया। तो सॉल्व करेंगे इसे, two into twenty two by seven into r, r का वैल्यू कितना है सेवन और बाय टू, टू से टू खत्म, सेवन से सेवन खत्म, टोटल कितना हो गया बाईस मीटर। समझ पा रहे हैं बात को, ट्वेंटी टू मीटर का डिस्टेंस ट्रेवल होगा कितने टाइम में, दो घंटे में। दो घंटे में तुमने ट्वेंटी टू, सॉरी ये मीटर है ना, हाँ दो घंटा नहीं लेते हैं, तब दो सेकंड ले लेते हैं, अच्छा रहेगा, मीटर पर सेकंड में आएगा, दो सेकंड लग रहे हैं, ठीक है, दो सेकंड में, समझ पाए। तो दो सेकंड में एक ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया, दो सेकंड में मान लो एक ऑब्जेक्ट है वो डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है कितना, डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है बाईस मीटर, दो सेकंड में हमने कैलकुलेट किया था तो बाईस मीटर आया था, ठीक है। चलिए अब हम लोग पता यहाँ पे कर रहे हैं, दो सेकंड में एक ऑब्जेक्ट कितना डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है, दो सेकंड में डिस्टेंस ट्रेवल कर रहा है बाईस मीटर, ठीक है। सेमी सर्कुलर ट्रैक का डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा था बाईस मीटर। तो अब हम लोग टाइम हो गया कितना, टाइम हो गया दो सेकंड, दो सेकंड में ए से बी तक जाने में डिस्टेंस कितना ट्रेवल हुआ है, डिस्टेंस ट्रेवल हुआ है बाईस मीटर। तो बताइए स्पीड कितनी हो जाएगी, average speed, total distance by total time taken, average speed इस वक्त किसकी हो जाएगी, इसकी एवरेज स्पीड हो जाएगी बाईस बाय टू मतलब eleven metre, sorry eleven metre per second. अब यहीं पे अगर हम बात करें averagevelocity की, तो समझना averagevelocity की अगर हम बात करें तो averagevelocity क्या होगा, इस ट्रैक की averagevelocity क्या होगी उसको समझिए। ए से बी तक डायमेट्रिकली अपोजिट ट्रैक है averagevelocity. averagevelocity में हमें टोटल डिस्प्लेसमेंट लेना होता है। ए से बी तक डिस्प्लेसमेंट कितना होगा, सेवन और सेवन मिला के फोर्टीन, तो डिस्प्लेसमेंट हो जाएगा हमारा फोर्टीन। और इस डिस्प्लेसमेंट को बनाने में भी टाइम कितना लगा है, इस डिस्प्लेसमेंट को बनाने में टाइम कितना लगा है, दो ही सेकंड लगा है इस डिस्प्लेसमेंट को बनाने में भी टाइम, ठीक है। तो यहाँ पे averagevelocity की अगर हम बात करें तो averagevelocity इक्वल टू हो जाएगी कितनी, averagevelocity इक्वल टू हो जाएगी टोटल डिस्प्लेसमेंट मतलब फोर्टीन बाय टोटल टाइम कितना, सेवन मीटर पर सेकेंड। समझ पाए बात को? तो इस तरह से आपने क्या देखा कि अगर ए से बी तक का हमें एवरेज स्पीड निकालनी हो तो वो तो आ रही थी एलेवन मीटर पर सेकेंड, लेकिन averagevelocity क्या हो रहा है, सेवन मीटर पर सेकेंड, तो चेंज हो रहा है ना, डायरेक्शन पे डिपेंड कर रहा है ना। ये चीज़ें हमें समझानी थी, समझ पाए बात को? चलिए अब हम लोग अगले टाइप की प्रॉब्लम को करते हैं। टाइप फोर में आते हैं जब डिस्टेंस ट्रेवल सेम होगा, ठीक है। टाइप फोर में आ रहे हैं जब डिस्टेंस ट्रेवल हमारा सेम होगा उस वक्त, ठीक है। डिस्टेंस ट्रेवल जब हमारा सेम हो तब हम लोग कैसे एवरेज स्पीड वगैरह को कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। एक सवाल लेते हैं, a bus travels a distance of 120 kilometre with the speed of 40 kilometre per hour and returns with the speed of 30 kilometre per hour, calculate its average speed. बात को समझना। अब देखो रिटर्न के केस में क्या होता है, जब मान लो आप घर से स्कूल गए और स्कूल से घर वापस आए, सेम रास्ते से गए सेम रास्ते से वापस आए, तो जाने वक्त जितना डिस्टेंस आपने ट्रेवल किया आने वक्त भी तो डिस्टेंस उतना ही ट्रेवल होगा ना, है कि नहीं? तो डिस्टेंस तो सेम ही ट्रेवल होगा। तो इसीलिए जब डिस्टेंस ट्रेवल सेम होगा तो एक स्पेशल सिचुएशन बनेगा। फिर तो हम लोग सवाल कर रहे हैं ना, फिर इसके बाद शॉर्टकट पे आएंगे, इसको शॉर्टकट से भी बनाएंगे। चलिए इसको कैसे बनाते हैं समझते हैं। तो हमने जाने वक्त रिटर्न हुआ है ना, तो ए से बी तक गए, ए से बी तक जाने में आ, में कितना डिस्टेंस है, 120 किलोमीटर। तो वापस गए 120 किलोमीटर और वापस भी 120 किलोमीटर आए होंगे। जाने वक्त हमारी स्पीड रही 40 किलोमीटर पर आवर, लेकिन आने वक्त मान लो थक गए होंगे, आने वक्त हमारी स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर थी। हमसे पूछा गया एवरेज स्पीड बताओ, तो चलो एवरेज स्पीड इक्वल टू होता है total distance by time, total distance by total time. तो जाने वक्त 120 किलोमीटर, आने वक्त 120 किलोमीटर, जाने का टाइम निकालना है हमें। तो देखो जाने का टाइम क्या है, जाने की स्पीड इंटू जाने की जाने की डिस्टेंस डिवाइडेड बाय जाने का स्पीड। तो जाने का डिस्टेंस 120, जाने का स्पीड 40, तो कितना हो गया थ्री आवर्स। आने वक्त डिस्टेंस कितना 120 किलोमीटर, आने वक्त स्पीड कितनी 30 किलोमीटर पर आवर, तो आने का टाइम कितना 4 हो गया। तो total distance by total time आ गया, ये हो जाएगी आपकी एवरेज स्पीड। समझ पा रहे हैं बात को? बहुत बढ़िया। तो ये चीज़ें समझनी थी हमें। एक और सवाल इसी तरह का लेते हैं। मान लो एक मोटरसाइकिलिस्ट है, वो ए से बी तक जा रहा है एक यूनिफॉर्म स्पीड 30 किलोमीटर पर आवर से and returns back with the speed of 20 kilometre per hour.
ठीक है, इस वक्त क्या था, रिटर्न में केस में आपको यहाँ पे उस पिछले वाले सिचुएशन में आपको क्या दे रखा है, पिछले वाले सवाल में तो आपको डिस्टेंस भी दे रखा था 120 किलोमीटर रिटर्न हुआ है, लेकिन इस वाले सवाल में आपको रिटर्न कितना हुआ है ये नहीं दे रखा है, बस बोला कि रिटर्न है। मोटरसाइकिलिस्ट जाता है ए से बी तक 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, लेकिन लौटता है 20 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, सेम। तो हमें पूछा गया एवरेज स्पीड बताओ, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से बता सकते हैं। देखिए कैसे, ए से बी तक गए किस स्पीड से, 30 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है। कितना डिस्टेंस ट्रेवल है पता नहीं, तो मान लेते हैं एक्स किलोमीटर वापस आ रहे हैं, कितना डिस्टेंस ट्रेवल होगा, एक्स किलोमीटर ही होगा, लेकिन किस स्पीड से, 20 किलोमीटर पर आवर से। क्लियर है। तो टोटल डिस्टेंस जाने का कितना होगा, टोटल डिस्टेंस जाने का हो जाएगा, चलो देखो यहाँ पे टोटल डिस्टेंस तो हमें पता है, टोटल डिस्टेंस कितना है, जाने में एक्स आने में एक्स, टोटल डिस्टेंस कितना होगा टू एक्स, समझ पा रहे हैं। टाइम की बात कर लेते हैं, देखो जाने का टाइम ए से बी तक का टाइम क्या होगा, जाने का डिस्टेंस डिवाइडेड बाय जाने की स्पीड से, जाने का डिस्टेंस था एक्स और जाने की स्पीड कितनी थी थर्टी, तो जाने का टाइम आ गया। अब बताओ आने का, रिटर्न होने का, तो बी से ए तक का टाइम क्या होगा, बी से ए तक का डिस्टेंस डिवाइडेड बाय बी से ए तक की स्पीड, तो ये भी आ गया, तो टोटल टाइम आ गया हमारा इतना, समझ पा रहे हैं, टू एक्स बाई, इसको सॉल्व कर लेंगे टोटल टाइम आएगा। अब बताओ एवरेज स्पीड के लिए total distance by total time चाहिए, तो बताओ टोटल डिस्टेंस कितना है, जाने का डिस्टेंस एक्स आने का डिस्टेंस एक्स, तो टोटल डिस्टेंस एक्स और टोटल टाइम कितना है, टोटल टाइम कितना है एक्स बाई ट्वेल्व, तो एक्स बाय ट्वेल्व, इसको सॉल्व कर लेंगे एक्स बाई ट्वेल्व, तो ये आएगा forty kilometre, twenty four kilometre per hour. समझ पा रहे हैं बात को। तो इस तरह से हम लोगों को क्वेश्चन बनाने होते हैं, ठीक है। एक दो सवाल खुद के लिए भी कर लीजिए, जैसे हमने आपके लिए एक सवाल छोड़ रखा है, a car travels twenty kilometre, एक सौ बीस kilometre speed of thirty kilometre per hour and next एक सौ बीस किलोमीटर। यहाँ पे देखो, यहाँ पे रिटर्न नहीं होना है, यहाँ पे रिटर्न नहीं हो रहा है, क्या हो रहा है, अगला एक सौ बीस हो रहा है। टेक्निक सेम ही लगेगा, इस ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से इसकी एवरेज स्पीड आपको कैलकुलेट करनी है, ठीक है। हम एक बार क्वेश्चन समझा दे रहे हैं आपको। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि एक आदमी ए से बी तक गया, एक सौ बीस किलोमीटर डिस्टेंस ट्रेवल किया, कितना, किस स्पीड से ट्रेवल किया है, स्पीड थी इसकी थर्टी किलोमीटर पर आवर, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट ए से बी तक गया, थर्ट एक ऑब्जेक्ट ए से बी तक जाता है एक सौ बीस किलोमीटर, ठीक है, एक सौ बीस किलोमीटर थर्टी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, ठीक है, ए से बी तक पहुंचा। उसके बाद नेक्स्ट एक सौ बीस किलोमीटर, नेक्स्ट वन ट्वेंटी किलोमीटर जाता है वो ट्वेंटी किलोमीटर पर आवर की स्पीड से, तो इसकी एवरेज स्पीड बतानी। तो टोटल डिस्टेंस आपको पता ही है और इन दोनों के रिलेशन से आपको टाइम आ जाएगा, टोटल टाइम टाइम भी निकाल लेंगे, सॉल्व कर लेंगे इसे खुद से। अब हम लोग इसी टाइप के सवाल का जनरल एक्सप्रेशन करने वाले हैं। जनरल एक्सप्रेशन का क्या मतलब होता है, शॉर्टकट फार्मूला निकालने वाले हैं, ठीक है। कैसे निकालेंगे, तो हम लोग एक नॉर्मल वे लेते हैं, इसमें स्पीड और डिस्टेंस टाइम वगैरह अननोन को रखेंगे, फिर फार्मूला आ जाएगा। चलो फार्मूला देखते हैं। जनरल एक्सप्रेशन हम लोग देख रहे हैं, मान लेते हैं ए से बी तक गए, एक्स किलोमीटर का डिस्टेंस we one speed से ट्रेवल हुआ है, बी से सी तक का बी से सी तक का डिस्टेंस सेम रखना है हमें, बी से सी तक का डिस्टेंस भी हमने सेम रखा है और उसको डिफरेंट स्पीड से हमने ट्रेवल किया है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हमें टोटल डिस्टेंस पे टोटल टाइम करना है और एवरेज स्पीड कैलकुलेट कर लेनी है। टोटल डिस्टेंस कितना, जाने में ए से बी तक का डिस्टेंस एक्स और बी से सी तक का distance x, two x two x कितना हो गया total distance total time. A से बी तक का टाइम प्लस बी से सी तक का टाइम। ए से बी तक का टाइम के लिए क्या करना होगा, ए से बी तक के डिस्टेंस को डिवाइड करना होगा ए से बी तक की स्पीड से, कर दिए। बी से सी तक के टाइम को निकालने के लिए बी से सी तक का डिस्टेंस डिवाइड बाय बी से सी तक की वेलोसिटी या स्पीड कर दिए। इसको कैलकुलेट कर लेंगे, एलसीएम लेंगे, वी वन वी टू आएगा और एक्स से we to multiplied होगा और एक्स से वी वन मल्टीप्लाइड होगा, एक्स कॉमन आएगा, V one plus V two हो जाएगा, ठीक है। सिंपल अलजेब्रा है, सॉल्व कर लीजिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम लोग एवरेज स्पीड की बात करते हैं। तो एवरेज स्पीड इक्वल टू होता है total distance by total time. तो टोटल डिस्टेंस यहाँ पे कितना है, टोटल डिस्टेंस यहाँ पे है टू एक्स और टोटल टाइम कितना है, टोटल टाइम इतना है। इसको पुट कर दीजिएगा इसके प्लेस पे, ये नीचे है ऊपर आके मल्टीप्लाइड हो जाएगा यहाँ पे। इसको सॉल्व करेंगे, एक्स से एक्स कट जाएगा, ठीक है, और कुछ बचा नहीं बचा। तो आपका जो एक्सप्रेशन होगा वो कुछ ऐसा दिखेगा आपको, ठीक है। जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो आपको एक्स से एक्स कट के ऐसा एक्सप्रेशन आएगा। तो ये एक्सप्रेशन होगा averagevelocity. मेरे कहने का मतलब ये हुआ कि जब कोई object equal distance different speed से चलेगा, ध्यान से सुनो, जब भी कोई object equal distance different speed से चलेगा उस वक्त आपकी एवरेज स्पीड निकालने के लिए आपको सीधा ये शॉर्टकट फार्मूला यूज कर सकते हैं, two V one V two by V one plus V two. फिर से सुनो, जब भी कोई ऑब्जेक्ट इक्वल डिस्टेंस टू या थ्री डिफरेंट स्पीड से चलेगा, टू डिफरेंट स्पीड से चलेगा, उस वक्त उसकी averagevelocity निकालने के लिए आपको, एवरेज स्पीड निकालने के लिए आपको two V one by V one plus V two कर सकते हैं। समझ पा रहे हैं बात को? बहुत बढ़िया। अब देखो इसी शॉर्टकट फॉर्मूले से पिछले वाले जो दो तीन सवाल हमने किए हैं उसको बनाएंगे, ठीक है। चलिए बनाते हैं। अब देखो ये वाला सवाल क्या कह रहा है, इस वाले सवाल में देखो आपको क्या देखना है, बस equal distance two different speed से ट्रेवल हुई कि नहीं है। देखो ये रिटर्न वाला केस है तो इक्वल डिस्टेंस से ट्रेवल किया होगा, टू डिफरेंट स्पीड है, कितना है फोर्टी है और थर्टी है। आपको क्या फॉर्मूला क्या था, फॉर्मूला था two V one V two by V one plus V two. समझना बात को, फॉर्मूला क्या था, two V one V two by V one plus V two, two V one V two by V one plus V two, ठीक है। Two V one V two divided by V one plus V two, ये फॉर्मूला था। अब देखो यहाँ पे two two V one, V one के प्लेस पे क्या रखोगे, फोर्टी है तो फोर्टी रखोगे, वी वन, वी टू के प्लेस पे क्या रखोगे, थर्टी, तो थर्टी है, V one V two divided by V one plus V two, forty plus thirty. Solve करेंगे इसे, तो ये सॉल्व करेंगे तो कितना होगा, तीस को चालीस से मल्टीप्लाई करोगे तो बारह सौ, बारह सौ गुना दो कितना होगा, बारह चौबीस सौ, चौबीस सौ और डिवाइडेड बाय कितना होगा, तीस प्लस सत्तर, चौबीस सौ डिवाइडेड बाय सत्तर, चौबीस सौ डिवाइडेड बाय सत्तर, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो खत्म हुआ, दो सौ चालीस बाय सेवन हुआ। देखो इसका आंसर दो सौ चालीस बाय सेवन होगा, देखो है दो सौ चालीस बाय सेवन, तो शॉर्टकट काम कर रहा है आपका।
चलो अगला सवाल में भी लगा लेते हैं। अगले सवाल में देखो सेम डिस्टेंस ट्रेवल और रिटर्न वाला केस है, सेम डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है डिफरेंट स्पीड से, कितना देखो थर्टी किलोमीटर, तो two V one, V one के प्लेस पे थर्टी रखो, वी टू के प्लेस पे ट्वेंटी रखो, V one V two divided by V one plus V two. अब बताओ बीस को तीस से मल्टीप्लाइड करोगे कितना होगा, छः सौ, छः सौ होगा, छः हज़ार होगा, छः हज़ार, हाँ सही है। बीस को करोगे तो सॉरी छः सौ ही होगा ना, सिक्स पे डबल जीरो छः सौ ही होता है ना, छः सौ डिवाइड बाय तीस बीस कितना होता है पचास, तो छः सौ डिवाइड बाय पचास सॉल्व करो इसे, छः सौ डिवाइड बाय पचास को सॉल्व करो। देखो जब आप इसको सॉल्व करोगे तो ये छः सौ नहीं बारह सौ होगा, कैलकुलेट कर लेना ज़रा इसे। देखो कितना है, two into two into thirty into twenty करोगे तो थर्टी इंटू ट्वेंटी कितना होगा छः सौ, छः सौ इंटू टू बारह सौ divide by thirty plus twenty कितना हुआ पचास, थर्टी प्लस ट्वेंटी पचास। इन शॉर्ट ये कह सकते हैं बारह सौ डिवाइडेड बाय पचास। जब इसको सॉल्व करोगे तो चौबीस पंचे एक सौ बीस होता है, मतलब सॉल्व करके ट्वेंटी फोर आएगा। तो देखो इसका result twenty four kilometre per hour है कि नहीं, बिल्कुल है, इसका मतलब आप समझ पा रहे हैं, ठीक है। तो ये शॉर्टकट काम कर रहा है। चलो अगले सवाल में भी एक बार ट्राई कर लेते हैं। यहाँ पे भी देखो इसको आप इसी शॉर्ट, आप तो प्रोसेस से इसको बनाओगे, शॉर्टकट से देखो इसको कैसे बनाते हैं। देखो ये क्या कह रहा है कि थर्टी किलोमीटर जा रहा है, आपको स्पीड स्पीड कुछ नहीं देखना, बस देखना है सेम डिस्टेंस ट्रेवल हो रहा है डिफरेंट स्पीड से, बस काम खत्म। तो थर्टी किलोमीटर से जा रहा है, ट्वेंटी किलोमीटर से अगला ट्वेंटी एक सौ बीस किलोमीटर जा रहा है, तो सेम डिस्टेंस डिफरेंट स्पीड से ट्रेवल कर रहा है। तो चलो two into thirty plus twenty, sorry thirty into twenty divide by thirty plus twenty, solve करेंगे इसे, ये भी सेम रिजल्ट देगा आपको। ये होगा बारह सौ डिवाइड बाय पचास, तो कितना होगा चौबीस किलोमीटर पर आवर। इसको सॉल्व कर लीजिएगा, देख लीजिएगा आंसर सेम आएगा कि नहीं आएगा, समझ पा रहे हैं बात को, ठीक है। तो इस तरह से आपको इसको सॉल्व करना है, ठीक है। अब आपको एक होमवर्क दे दिया जाएगा, ये होमवर्क है, आपको ये करना है, इसका एक्सप्रेशन क्या आएगा, ठीक है। एक्सप्रेशन क्या है उसको आप समझ ही लो। तो देखो रिजल्ट क्या, मतलब ये क्वेश्चन है कि ए से बी तक एक ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ट्रेवल किया, ठीक है, x different three equal part को, थ्री इक्वल पार्ट का मतलब होता है कि मान लो ए से मान लो यहाँ पे सी गया होगा तो एक्स बाय थ्री, सी से डी गया होगा एक्स बाय थ्री, ठीक है, समझ पा रहे हैं। और डी से मान लो बी गया होगा एक्स बाय थ्री, तो ये हुआ इक्वल पार्ट। अगर मान लो ए से बी तक का डिस्टेंस मान लो थर्टी मीटर होता तो ये दस मीटर, ये दस मीटर और ये दस मीटर, दस मीटर वी वन से, दस मीटर वी टू से और दस मीटर वी थ्री से ट्रेवल किया होगा। समझ पा रहे हैं बात को। इस केस में हमें इसकी एवरेज स्पीड कैलकुलेट करनी है, ठीक है। आप लोग ट्राई करिएगा इसको और इसका आंसर आएगा ही, ठीक है। ट्राई करने के बाद इसके सॉल्यूशन को आपको देखिएगा, हम सॉल्व सॉल्व इसको कर देते हैं। देखो ए से बी तक गया तो इन शॉर्ट ये कह सकते हैं कि आपको three equal parts different speed से ट्रेवल हुई है, तो आपको टाइम अलग अलग निकालना है, आपको समझना बात को यहाँ पे, ठीक है। यहाँ पे हमने क्या किया, ए से बी तक को तीन इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। ए से मान लो सी और डी और ये हो गया बी, ठीक है। ये वी वन से, ठीक है, ए से बी तक का डिस्टेंस कितना, एक्स, तो ये हो गया आपका एक्स बाय थ्री, ये वाला भी एक्स बाय थ्री हो जाएगा और ये भी एक्स बाय थ्री हो जाएगा, वी थ्री स्पीड से वी टू स्पीड से, समझ पाए। तो देखो टोटल डिस्टेंस तो हमें दे रखा है कितना, टोटल डिस्टेंस एक्स है। टोटल टाइम की बात कर लें तो मान लेते हैं ये ए से सी तक का टाइम टी वन है, तो टाइम बराबर होता है डिस्टेंस बाय स्पीड। उसी तरह से टी टू कैलकुलेट करेंगे तो ये होगा distance by speed, x by sorry x by three, क्योंकि डिस्टेंस कित, कितना है एक्स बाय थ्री है ना, इसलिए डिस्टेंस को रखना है x by three, V one हो जाएगा। उसी तरह से सेकेंड टाइम सी से जी का टाइम क्या होगा, डिस्टेंस कितना है एक्स बाय थ्री होगा। उसी तरह से टी थ्री ये हो जाएगा आपका एक्स बाय थ्री डिस्टेंस है और वेलोसिटी कितनी है वी थ्री, क्लियर है। अब तीनों टाइम को आप प्लस कर लीजिए आराम से, तो time one time two time three, तो पहला टाइम क्या था x by three V one था, दूसरा टाइम क्या था x by three V two था, और तीसरा टाइम क्या था x by three V three था। अब सबको प्लस कर लीजिए, जब आप सबको प्लस करेंगे तो नीचे आएगा आपका कितना, नीचे सॉल्व करेंगे तो नीचे आएगा आपका हाँ three V one V two, समझना, और वी थ्री, और ऊपर होगा यहाँ पे देखो थ्री वी वन से इसको डिवाइड करोगे तो वी टू वी थ्री होगा, एक्स तो सब में कॉमन है, एक्स ले लो, ऊपर आ रहा है आपका क्या, ठीक है, इसको आप आराम से कैलकुलेट कर लीजिएगा, हम बता रहे हैं। ऊपर आ रहा है आपका आ जाएगा यहाँ पे वी वन है तो वी टू वी थ्री आएगा, वी टू वी थ्री आएगा, प्लस यहाँ पे वी टू है तो वी वन वी थ्री आएगा, और यहाँ पे वी टू है तो यहाँ पे सॉरी, जब आप इसको सॉल्व करेंगे तो रिजल्ट क्या होगा हम दिखा देते हैं। एलसीएम कितना आया था, एलसीएम आया था three V one V two V three, ठीक है, और यहाँ पे था आपका एक्स कॉमन था तो देखो डिवाइड बाय वी वन था, ध्यान देना, तो ये होगा वी टू वी थ्री बचेगा, प्लस उसके बाद वी टू से डिवाइड होना था तो वी थ्री वी वन होगा, उसके बाद वी थ्री से डिवाइड होना था तो वी वन वी टू बचेगा। इसको आप ऐसे लिख सकते हैं। तो यहाँ पे देखो ये हो जाएगा आपका कितना एक्स कॉमन है, तो अब एवरेज स्पीड इक्वल टू होती है, एवरेज स्पीड इक्वल टू होता है total distance by total time. Total distance कितना है एक्स, टोटल टाइम कितना है, टोटल टाइम देखो ये वाला जो टोटल रिजल्ट है इसको टोटल टाइम कहते हैं। जब आप इसको डिवाइड करेंगे x V one V two plus plus V two V three plus V three V one, ठीक है, और divide by three V one V two V three, ये करिएगा, ठीक है, समझ रहे हैं। और तो ये देखो इस एक्स से एक्स, ये वाला एक्स कट जाएगा और नीचे जो three V one V two V three है ये चला जाएगा ऊपर, तो रिजल्ट आपका यहाँ पे कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है। एवरेज स्पीड का फॉर्मूला दिखेगा आपको कुछ ऐसा, ठीक है। आप इसको सॉल्व करिएगा, दिखेगा आपको three V one V two V three divided by V one V two plus V two V three plus V three V one या वी वन वी थ्री, एक ही बात है। ऐसा रिजल्ट आपको दिखेगा। ये हुआ जब equal distance three different velocity से ट्रेवल किया जाएगा, उस वक्त
आपको एवरेज स्पीड कैसे निकालनी है या averagevelocity कैसे निकालनी है उसका ये फॉर्मूला, ठीक है। तो ये कम कम पॉपुलर है, ज़्यादातर आपको ये जो दो वाला फॉर्मूला हमने बता रखा है आपको कि जब इक्वल डिस्टेंस ए से बी तक, ठीक है, वी वन और V two same distance travel किया जा रहा, उस वक्त averagevelocity का फॉर्मूला होता है two V one V two by V one plus V two. इसको ही आपको याद रखना है और इसको अप्लाई करना है। कोशिश करना है कि इस तरह के टाइप के प्रॉब्लम को आप इसी फॉर्मूले से बनाएं ताकि ये फॉर्मूला आपको आराम से याद हो जाए और आप इसको यूटिलाइज भी कर पाएँ, ठीक है। तो एवरेज स्पीड का कंप्लीट लेक्चर हो गया आपका, इससे रिलेटेड सारे सवाल आपसे बन जाएंगे। अब आप लोग एक्सरसाइज बनाइएगा, प्रॉब्लम वगैरह होगा तो आप लोग पूछिएगा, ठीक है। तो हमने आपको दोनों तरीका समझाया, एकदम हर सवाल को बारीकी से उसके अलग-अलग टाइप्स को, सब टाइप्स को बना के समझाया। फिर भी अगर आपको लगे कि आपसे प्रॉब्लम नहीं बन रहे हैं तो या कुछ दिक्कतें आ रही है या कोई भी कंसेप्ट आपको नहीं समझ में आ रहा हो तो आप आराम से प्रॉब्लम पूछ सकते हैं, ठीक है। तो तब तक पढ़ते रहिए और अपना ख्याल रखिए। ऑल द वेरी बेस्ट, धन्यवाद।